हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल Bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपके साथ Instant sweet की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। बिना मावा, बिना पनीर, बिना चाशनी की बनेगी और हर कोई इस मिठाई को बना लेगा। जिसने एक बार भी मिठाई नहीं बनाई है ना, वो भी इस मिठाई को बना के तैयार कर लेंगे। सिर्फ पाँच मिनट में ये मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। फ्लेवर इसका बहुत ही अच्छा है, दो फ्लेवर की मिठाई बनेगी। तो चलिए फिर बिना देरी किए बनाते हैं। तो रेसिपी को पूरा देखना, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे एक मिक्सी का जार और इस जार में यहाँ पे डालेंगे चावल के मुरमुरे। तो यहाँ पे मैं दो कटोरी नाप के ले रही हूँ, आपको एक कप कटोरी ज़रूर सेट करें, उसी से नाप के ले लीजिए। और अब हम क्या करेंगे, इनको पीस लेंगे। अगर आपको लगे कि इसमें थोड़ी बहुत नमी है, ये अच्छे से पीस नहीं पाएगा, तो आप क्या करें, पैन या कढ़ाई में डाल के थोड़ा सा इन्हें चला लीजिए, भून लीजिए, फिर इन्हें ठंडा होने के बाद में पीस लीजिए। तो बहुत ही आसानी से पीस जाएंगे और बहुत ही फाइन सा पाउडर हो जाएगा। अब हम यहाँ पे लेंगे आधी कटोरी जितना नारियल का बुरादा और इसे भी मिक्सी जार में डाल के और अच्छे से पीस लेंगे। ये देख सकते हो एकदम फाइन हो गया और इस तरीके से आपको पीस लेना है। अगर आपको लगे कि चावल का आटा अच्छे से पीस नहीं पाया है तो आप क्या करें, उसे फिर अच्छे से छान लीजिए। तो मेरे पास ये चावल का आटा था, वो अच्छे से मुरमुरे है, पिस गए थे। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन बड़े चम्मच जितना यहाँ पे मिल्क पाउडर डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है मेजरमेंट के लिए बताऊँ तो दो कटोरी मैंने मुरमुरा लिया था ना, तो वो पिस जाने के बाद में आधी कटोरी जितना हमारा चावल का आटा बन गया था। और आधी कटोरी मैंने नारियल का बुरादा लिया और आधी कटोरी जितना ही मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर डाला है। और अच्छे से अब हम क्या करेंगे, इनको है जो मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। और अब हम यहाँ पे डालेंगे टेस्ट के अनुसार चीनी। तो लगभग आधी कटोरी से मैंने थोड़ी कम ही यहाँ पे चीनी का पाउडर लिया है। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने तीन चम्मच भर के यहाँ पे है जो चीनी का पाउडर डाला है। तो चीनी पाउडर, चीनी है होती है ना, उसको आप अच्छे से पीस लीजिए तो आपको चीनी का पाउडर मिल जाएगा। और अगर आपके पास बूरा चीनी है तो आप यहाँ पे बूरा चीनी भी ऐड कर सकते हो। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। और अब हम यहाँ पे लेंगे आधी कटोरी जितना दूध। तो उबला हुआ ठंडा दूध लेना है, गर्म दूध या फिर कच्चा दूध बिल्कुल भी ना लें, नहीं तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। और अब हम इसमें डाल देंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसको गूंथ लेंगे। तो यहाँ पे ना आधी कटोरी जितना ही जो है दूध लग जाएगा। बाकी मिठाइयाँ बनाते हैं ना तो दूध इतना नहीं लगता है, क्योंकि हमने इसमें जो मुरमुरा पीस के लिया है तो वो चावल ही एक तरह का, और चावल आपको पता है काफ़ी है जो दूध सोख लेता है। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और इसका है जो एकदम सॉफ्ट आटा लगाना है, टाइट बिल्कुल भी नहीं लगाना। इस तरीके से थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाइए और ये पूरा दूध है जो इसमें लग जाएगा। इस तरीके का आपका है जो डो बन जाएगा। ये देखिए एकदम सॉफ्ट है। अगर आपको लगे कि अभी ये सॉफ्ट नहीं है तो आप क्या करें, एक दो चम्मच जितना दूध डालकर इसे एकदम अच्छे से सॉफ्ट बना लीजिए, क्योंकि जैसे ही हम इसे रखेंगे ना तो ये टाइट हो जाएगा। तो चलिए इसे रखते हैं साइड में। अब हम इसकी है जो स्टफिंग बनाएंगे। तो स्टफिंग बनाने के लिए एक बाउल लेंगे और इसमें हम यहाँ पे डालेंगे पंद्रह से बीस बादाम को मैंने बारीक बारीक है जो इस तरीके से कट कर लिया है। आप यहाँ पे कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हो, अखरोट ले सकते हो कूट के थोड़ा सा, या फिर काजू डाल सकते हो, या फिर मिक्स करके ले सकते हो।
जो जो आपके घर में है वही इसमें ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हो। थोड़े से हम यहाँ पे एक चम्मच जितने खरबूजे के बीज डालेंगे। खरबूजे के बीज को आप थोड़ा सा ना भून के डालिए। और एक चम्मच जितना पिस्ता है जो मैंने बारीक कट कर लिया ये डाल देंगे। और आप यहाँ पे ड्राई फ्रूट कुछ भी ऐड कर सकते हो, किशमिश भी डाल सकते हो। और साथ में एक बड़ा चम्मच जितना हम यहाँ पे ऐड करेंगे मिल्क पाउडर, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और एक चम्मच जितना ही नारियल का बुरादा ऐड करेंगे। अगर आपको नारियल का बुरादे का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है तो आप यहाँ पे सिर्फ मिल्क पाउडर से भी बना सकते हो। और अगर मिल्क पाउडर नहीं है तो आप क्या करें, यहाँ पे फिर कुछ और चीज़ें ऐड कर लीजिए। ड्राई फ्रूट को पीस के भी इसमें ऐड कर सकते हो। और अब हम इसमें थोड़ा सा येलो Food कलर डालेंगे, अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे, क्योंकि अंदर की स्टफिंग थोड़ी सी अलग कलर में लगे और ऊपर की लेयर थोड़ी अलग दिखे, इसीलिए मैंने यहाँ पे डाला है। दिखने में बहुत ही मस्त दिखती है इस तरीके की मिठाई। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम यहाँ पे एक चम्मच जितना यहाँ पे डालेंगे उबला हुआ ठंडा दूध। तो गर्म दूध नहीं डालना है आपको, ठंडा दूध ही डालना है। आप चाहे तो यहाँ पे अगर आपके पास मलाई है ना तो मलाई भी ऐड कर सकते हो। तो आज मैं इस रेसिपी में मलाई यूज नहीं करने वाली हूँ, इसीलिए मैंने यहाँ पे नहीं डाली है। आपके पास है मलाई तो यहाँ पे मलाई डाल सकते हो। अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और ये देख सकते हो अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया। इस तरीके से आपको मिक्स करके और रख लेना है। तो चलिए इसे रखते हैं अब साइड में। और जो डो हमने मुरमुरे का बना के रखा है ना उसको ले लेते हैं। तो यहाँ पे ये देख सकते हो डो थोड़ा सा टाइट हो गया है। तो अगर ज़्यादा टाइट हो जाए ना तो आप यहाँ पे दो तीन चम्मच जितना दूध डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए। थोड़ा सा अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। अब हम यहाँ पे लेंगे एक पॉलीथीन। तो हर घर में ये होती है, अगर नहीं है तो आप जो सब्जियाँ लेकर आते हैं ना उस थैली को अच्छे से नहा धुला लीजिए, अच्छे से साफ़ कर लीजिए और फिर है जो आप ले सकते हो। और अब हम यहाँ पे थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और इसके ऊपर है जो इसकी एक रोटी बेल लेंगे। तो इस तरीके से ना आप चाहे तो बेलन से बेल सकते हो या हाथों से इस तरीके से फैलाओगे तो बहुत ही आसानी से हो जाएगा, क्योंकि हमने ये डो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रखे है। किनारे फट रहे हैं इसकी टेंशन ना ले, क्योंकि बाद में हम इसे गोल मटोल काट लेंगे, क्योंकि हमारा तो काम यही है सभी को गोल मटोल करना। तो ये इस तरीके से है जो पॉलीथीन को ऊपर से रख के हाथों से थोड़ा सा अच्छे से इसे क्लीन कर लेंगे। ये देखिए, तो बेलन की भी कोई ज़रूरत नहीं है, इस तरीके से हाथों से हो जाता है। अब हम यहाँ पे एक कटोरी लेंगे इस तरीके की और इसको है जो किनारे इस तरीके से निकाल देंगे। ये हमारी गोल मटोल रोटी है जो बन गई है, इस तरीके से पूरी बोल सकते हो। तो इसी तरीके से आपको बना लेनी है। तो जिस तरीके से हम रोटी रखते हैं ना उसी तरीके की इसकी मोटाई रखनी है। और अब जो हमने स्टफिंग ली है ना, ये स्टफिंग यहाँ पे हम इस तरीके से रख देंगे। तो इस तरीके से ना आप गुजिया भी बना सकते हो, गुजिया की शेप में, या फिर आप अगर और कोई शेप बनाना चाहते हो तो कोई भी शेप आप अपने हिसाब से बना सकते हो। तो ये हो गई है बिना मोल्ड की, तो मैंने आपको बिना मोल्ड बना के बता दिया, इस तरीके से आप बना सकते हो। तो ये थोड़े से क्रैक्स आ रहे हैं तो आप क्या करें, थोड़ा सा लूज ही रखिए ये डो।
तो ये लीजिए हमारी गुजिया की डिज़ाइन की बनकर तैयार हो गई है। तो आज मैं इस तरीके से नहीं बनाने वाली हूँ, मैं बनाऊँगी इस मोल्ड से, जो दिखने में बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती है। अगर आपके पास कोई भी मोल्ड है तो आप उसमें बना सकती हो, अगर मोदक वाला मोल्ड है आपके पास तो मोदक वाले मोल्ड से भी बना सकती हो। तो अब हम क्या करेंगे, इसके थोड़ा सा घी लगा लेंगे हल्का सा। तो एक ही बार आपको घी लगाना पड़ेगा, बार बार नहीं लगाना पड़ेगा, बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। और अच्छे से दबाते हुए इस तरीके से ये वाइट वाला डो है जो दोनों साइड में इस तरीके से भर लेंगे। तो ये बहुत ही ज़्यादा लूज है ना, इसलिए हाथों की ये थोड़ा सा चिपकेगा, मगर टेंशन नहीं लेना है, बहुत ही आसानी से ही हो जाएगा, मोल्ड की बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। और अब जो हमने स्टफिंग बना के रखी है ना, वो स्टफिंग यहाँ पे बीच में इस तरीके से भर देंगे। तो जितनी आप ज़्यादा भरना चाहते हो उसी हिसाब से है जो स्टफिंग इसमें भर सकती हो। तो मैंने यहाँ पे ये दो कलर में बनाई अंदर स्टफिंग भर के, आप चाहे तो एक ही के अंदर है जो आप ड्राई फ्रूट वगैरह डाल के और मिक्स करके बना सकती हो। तो इस तरीके से थोड़ी सी ना अलग दिखती है। अब पूरे अच्छे से इसे दबा देंगे इस तरीके से, एक्स्ट्रा जो डो निकला है ना वो उसे हम हटा देंगे इस तरीके से। और ये देखिए बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन बनकर तैयार हो गई है। ये मोल्ड ना ज़्यादा महंगा नहीं आता है दोस्तों, ऑनलाइन तो मुझे नहीं पता, मगर बर्तनों वाली दुकान पे हम लेने जाएंगे ना तो आपको दस से पंद्रह रुपये में आसानी से मिल जाएगा। तो बर्तनों वाली दुकान पे आप जाके कहोगे ना कि हमें गुजिया वाले सांचा चाहिए तो आसानी से आपको इस तरीके का सांचा मिल जाएगा। और ये देख सकते हो कितनी प्यारी हमारी गुजिया बनकर तैयार हो गई है। तो चलिए इसे रखते हैं साइड में, फिर से एक और बना के बता देती हूँ आपको। तो बस उसी तरीके से आपको मिश्रण है जो भर लेना है, घी वगैरह आप कुछ नहीं लगाना है, बस एक ही बार लगाना था, वो मैंने लगा दिया है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आपको मेरी रेसिपीज़ थोड़ी बहुत भी पसंद आती है तो प्लीज़ आप सब मेरा सपोर्ट करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए Bagdi kitchen को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन है उसे ज़रूर दबाएँ, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ ना तो आप सबसे पहले देख सको। तो मैं हमेशा आपके लिए नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ, तो प्लीज़ आप सब मेरा सपोर्ट ज़रूर करें। और वीडियो कैसी लग रही है कमेंट करके बताना, लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा कीमती होता है और बहुत अच्छा लगता है कि मेरी वीडियो किसी को पसंद आ रही है तो आप लाइक ज़रूर से कर दीजिए। और इस तरीके से जो सारे हैं जो हम इसी तरीके से गुजिया बना लेंगे। तो आप चाहे तो मोदक भी बना सकते हो, अभी गणेश चतुर्थी भी आने वाली है और बिना सांचा मोदक कैसे बनाए जाते हैं वो वीडियो मैंने दो दिन पहले ही अपलोड की है, तो आप वो भी ज़रूर देखना, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। वो भी बिना गैस जलाई बनाई थी मैंने, मगर वो थोड़ी सी अलग है इस टेस्ट में और ये थोड़ी अलग है। और इस तरीके से हम थोड़ी सी यहाँ पे चांदी का वर्क लगा के गार्निश कर लेंगे, थोड़े से इस तरीके से बादाम लगाएंगे, थोड़ी सी मैंने एक एक गुलाब की पत्तियां लगाकर इस तरीके से गार्निश कर ली है ताकि इसकी लुकिंग बहुत ही अच्छी आ जाए। तो चलिए कट करके दिखाती हूँ। गार्निश आप अपने हिसाब से है जो कर सकते हो, थोड़ी पिस्ता की कतरन लगा सकती हो। तो मैंने आज कुछ इस तरीके से की है। तो ये देखिए बहुत ही मस्त वाली मिठाई बनकर तैयार हो गई है। तो अगर घर में अचानक से मेहमान आ जाए ना तो आप झटपट से पाँच मिनट में ये टेस्टी वाली मिठाई बनाइए और खूब तारीफ पाइए। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।